लो बाज़न गर्ल्स आपका स्वागत है मेरे चैनल में इसका नाम है इंडियन अकाडमी आफ कॉमर्स और अभी जो हम टॉपिक करने वाले हैं वह है डिफरेंस बिट्विन बिल फ लेडिंग और चार्टर पार्टी बहुत ही छोड़ा सा टॉपिक है ज्यादा बड़ा होंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और बैल आइकन दबा दीजिए ताके आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें तो आई आज का लेक्टरा स्टार्ट करते हैं विल फ लेडिंग और चार्टर पार्ट के उपर गुड्स है और एक तरह से एविडेंस का भी काम करता है कि दिर इसे कॉंट्राक्ट ऑफ कैरेज ऑफ गुड्स ठीक है एक तरह का कॉंट्राक्ट साइन किया गया है बिट्विन एक्सपोर्टर एंड दा कैरेजिंग कंपानी ठीक है जो अपने जो सामान को करकेशन पर है जिसमें कैरेज का कौंट्रैक्ट को चाटरपर्टर का मतलब होता है कि यह सीर्फ एक सहन immense को या फिर उस पूरे शिझे को आपने यह Charter Party हो गया Bill of Lady यह समझ में आया हो Charter Party में आपको बता दिया है आगे देखते हैं इसको और तौक्यमेंट के देखते हैं यह चार्टल तौक्यमेंट के द्रूर्प यह अप्सक्राइपे था segundos इंडॉर्समेंटके था आप एंडॉर्सकोकिता है और लगिन चाँडर पार्टी जो होता है एंडॉर्समेंटके जा सकता ठीक है तो एक तरफ याद रखो तूसरा ऑट्रमाटिक हो जाएगा यहां can be होगा यहां cannot be होगा simple सी चीज़ है it does not amount to a lease of ship ठीक है एक तरह का lease नहीं होता किसे भी ship का बट यह जो है यह तरह का lease होता है एक ship का या फिर उस ship के छोटे से हिस्से का अपने अंडर में ले रहे हो रहा है एक साल तक इस company को के ship जो है मेरे समान को बूसरी country में लेकर के जाएंगे export के लिए ठीक है तो वो lease के थू भी इक तरह से देखा जाता है चार्टर पार्टी को बट वो जो होता है वो lease के रूप में नहीं देखा जाता हूँ पाचवा नंबर पॉइंट है it is always for carriage of goods to a particular destination bill of leading जो होता है वो हमेशा किसी भी goods को एक particular destination तक पहुचाने के लिए as a carriage के रूप में इस्तेमाल किया जाता है bill of leading का बट चार्टर पार्टी में ऐसा नहीं होता इत में भी for a particular voyage और फार पर्टीकिलर पीरिए यह जो होता है यह प्रटीकिलर वाइज के लिए हो सकता है वाइज मतलब जो टूटल transaction है आप ने अपने समान को दूसरी country में भेजा है ना यह जो transaction हो रहा है इसको वाइज कहा जा रहा है या फिर कोई पर्टीकिलर period के लिए होता है, voyage मतलब कोई एक transaction या फिर कोई एक event जिसमें आप सामान को भेज रहे हो वो एक हो गया, period में क्या होता है कि period मालनों एक साल का हुआ तो उसमें एक साल में अपने सामान को एक ही बार थोड़ी export करोगे, बार-बार कर सकते हो तो यह सिर्फ particular destination उपे जाने के लिए कर रहा जब goods के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन यह वैसा नहीं होता है, यह particular voyage और particular period के लिए होता है, तो यह काफी छोटा सा difference था बेल उफ लेडिंग और चार्डर पार्टी में आई होपको पसंद आया होगा, पसंद आया है तो लाइक, कमेंड और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्स्राइब कर लिए जिए, हम आपसे मिलते हैं हमारे नेक्स वीडियो में, जो की होने माला करतास कियाब आपसे मिलते हैं हमारे आतास को सिह, हमारे बेलते हैं हमारी प हुआ है